दोस्तों ये कहानी है कांती सरन मुद्गल और उनके साधारन परिवार की क्या होता है कि कांती सरन महाकाल के बहुत बड़े भगत होते हैं और उनकी दुकान महाकाल के तरबार में लगी हुई होती है कांती सरन के परिवार में उनका एक बेटा विवेक और उनकी एक बेटी और पत्मी ये चार लोगों की फैमिली होती है लेकिन कहानी शुरू अब होती है कांती सरन का बेटा विवेक उज्यन की टॉप स्कूल में पढ़ाई करता है जिसका नाम सवोदे स्कूल है कांती सरंग का परिवार बिल्कुल संसकारी होता है लेकिन होता ये है कि जिस स्कूल में विविक पढ़ता है वहां कुछ बच्चे विविक को परेसान करने लगते हैं और उसको चिडाने लगते हैं ये कहे कि उसका लिंग बहुत चोटा है तब विवेक इस बात से परिशान हो जाता है और वो उसको बड़ा करने में लग जाता है लाख कोशिस और डॉक्टरों के पाus जाकर भी कोई फाइदा न होने पर वो मास्ट्रूबेसन करने लगता है और दोस्तो उसको masturbation की लग लग जाती है तो दोस्तो स्कूल के कुछ बच्चे उसको वीडियो ले लेते हैं उसकी वीडियो बना लेते हैं और वाइरल कर देते हैं वो ही वीडियो स्कूल, समाज और पूरे सहर में फैल जाती है तब स्कूल वालों को पता चलता है और वो कांती सरन को बुलाते हैं और उसके बेटे को स्कूल से निकालने की बात करते हैं और उनके बेटे का वीडियो दिखाते हैं और उसके बाद उनके बेटे को स्कूल से निकाल भी देते हैं उसके बाद उनका सोसाइटी में और सभी ज कांति सरन को मिलते रहते हैं। और अच्छा-च्छा ज्यान देते रहते हैं। फिर कांति सरन उजेन छोड़कर भागने की खोशिस करते हैं। और अपने परीवार के साथ लेकिन वहाँ पर अक्सेकुमार उनको मिल जाते है। और कांती सरन को समझाते हैं कि उनको कोट तक जाना चाहिए तब कांती सरन वापिस अपने घर जाते हैं और दूसरे दिन वो कोट जाते हैं और वो स्कूल और डॉक्टर समेत कहीं लोगों के खिलाफ मान हानी का दावा लगाते हैं और दोस्तों ये कोड का सिलसिला मूवी में काफी सांदार दिखाया गया है जो मैं अपने सब्दों में बया नहीं कर सकता बार बार अक्से कुमार कांती सरन को समझाते रहते हैं और कोड का सिलसिला आखरी तक चलता है दोस्तो कांती सरन जो हैं वो बताना चाहते हैं कि उनके बेटे ने जो मास्ट्रूबेशन किया है वो गलत नहीं है क्योंकि ये चीज स्कूल वालों को सिखानी चाहिए थी क्योंकि masturbation का knowledge नहीं होने के कारण कांती सरन का बेटा विवेक डिप्रेशन का सिकार हो जाता है वो चाहते हैं कि इनके बेटे ने कोई गलत काम नहीं किया है उनकी स्कूल के कारण उनका और उनके बेटे का नाम खराब हुआ है और स्कूल उनसे माफी मांगे दोस्तो यहीं चाहते हैं कांती सरन मिसरा और दोस्तो लास्ट में कोट अपना फैसला सुना देती है अब दोस्तो रही बात अकसे कुमार की तो दोस्तो अकसे कुमार ने काफी सांदार किरदार निबाया है उनका जो किरदार है वो फिल्म में काफी अच्छी तरीके से दर्साया गया है दोस्तों वो मैं अपने सब्दों से बया नहीं कर सकता और दोस्तों जो मूवी में जो भी किरदार निवाया गया है पंकज त्रिपांटी दिन्या जो अपना जो किरदार निवाया है यामी गोतम ने अपना किर्दार निबाया, वो काफी सांधार है, आप चाहें तो वो मुवी देख सकते हैं, बहुत सांधार मुवी है, मैं आपको रिकमेंड है